गार्डियंस ऑफ गैलेक्सी में दिखने वाले नोवेयर को मारा NULL ने। सेलेस्टियल्स के यूनिवर्स क्रिएशन की स्टोरी जुड़ी है NULL से। थॉर लव एंड थंडर में दिखने वाला ऑल ब्लैक नेक्रोसोर्ड बिलोंग करता है NULL को। तो टेक्निकली NULL हमें Marvel Cinematic Universe में नहीं दिखना चाहिए था। अभी Venom द लास्ट डांस के फाइनल ट्रेलर में NULL के दिखने से फैंस हैरान हो गए। किसी को उम्मीद नहीं थी कि सोनी NULL को अपने यूनिवर्स में दिखा देगा, पर सोनी ने ऐसा कर दिया। पर NULL कोई वन एंड डन विलन नहीं है, ये एक मल्टीवर्स थ्रेटनिंग विलन है, जिसे Marvel Cinematic Universe में दिखाना इतना परफेक्ट होता कि आप पूछो मत। प्लस ये बहुत परफेक्ट अपॉर्चुनिटी है Marvel Cinematic Universe के spiderman और सोनी spiderman यूनिवर्स के Venom के क्रॉसओवर के लिए। ये सब मानो ऐसा लग रहा है कि सोनी Marvel को मजबूर कर रहा है क्रॉसओवर के लिए, या फिर यही असली सिचुएशन है। तो दोस्तों मैं हूं Aman सिन्हा और आज हम बात करने जा रहे हैं NULL के Marvel Cinematic Universe और सोनी spiderman यूनिवर्स के क्रॉसओवर को पुश करवाने के लिए। वीडियो शुरू करने से पहले लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। तो स्पॉयलर्स का ध्यान रखते हुए चलिए शुरू करते हैं। मैंने आपको वीडियो के इंट्रो में बताया कि कैसे NULL का कैरेक्टर लिखा ही गया है Marvel Cinematic Universe के लिए। मैंने आपको अपने Venom द लास्ट डांस के फाइनल ट्रेलर ब्रेकडाउन में NULL की ओरिजिन स्टोरी बताई थी कि NULL की स्पेस में जब सेलेस्टियल्स आए क्रिएशन के लिए तो उसने एक सेलेस्टियल का सर काट दिया था। इसी सेलेस्टियल के सर में कलेक्टर ने अपने कलेक्शन रखे हुए थे, जिसके बाद गार्डियंस ने इसे अपना बेस ऑफ ऑपरेशन बनाया। सेलेस्टियल्स को Marvel Cinematic Universe में दिखाया गया है कि यूनिवर्स उन्होंने बनाया है ताकि बाकी सेलेस्टियल्स पैदा हो सके। इन सब के ऊपर थॉर लव एंड थंडर में गौर के भगवान जिससे लड़ रहे थे वो था NULL, जिसकी नेक्रोसोर्ड लेने के बाद गौर बना गॉड बुचर। तो अभी अगर NULL Marvel Cinematic Universe में इंट्रोड्यूस होता तो इसका बहुत सेंस बनता, पर सोनी का किंग इन ब्लैक NULL को अपने सोनी spiderman यूनिवर्स में इंट्रोड्यूस करना कहीं ना कहीं Marvel को पुश कर रहा है spiderman Venom को क्रॉसओवर करवाने के लिए। अब आप कहोगे कि ऐसा कैसे हो सकता है, NULL अगर सोनी spiderman यूनिवर्स में दिख गया तो वो Marvel Cinematic Universe में कैसे दिख सकता है। मैंने आपको मेरी Venom the last dance final trailer breakdown video में बताया था कि NULL यूनिवर्स के क्रिएशन से पहले से एग्जिस्ट करता है। ऑब्वियसली वो मल्टीवर्स बीइंग है, उसे बस कॉमिक्स में दिखाया गया है Marvel 616 से इंटरेक्ट करते हुए। तो अगर NULL सोनी spiderman यूनिवर्स में दिख सकता है तो उसे मल्टीवर्स एस्पेक्ट के साथ Marvel Cinematic Universe में भी दिखाया जा सकता है। बाकी बात करें सोनी के Marvel को पुश करने की, तो अभी तक माहौल ऐसा है कि सोनी, जो कि spiderman और उससे जुड़े कैरेक्टर्स के राइट्स ओन करता है, वो अपने यूनिवर्स में टॉम हॉलैंड के spiderman को दिखाना चाहता है। इसके बारे में सबसे पहले बात हुई Venom 1 के दौरान, जहां कई रिपोर्ट्स के मुताबिक टॉम हॉलैंड ने कई दिन बिताए थे Venom के प्रोडक्शन के दौरान अपने कैमियो को फिल्म करने में। पर Marvel Studios ने सोनी को कहा कि वो टॉम हॉलैंड के spiderman के सीन को फाइनल फिल्म से हटा दे। सोनी ने 2019 में अपनी डील रीनेगोशिएट करी, जिसमें ये ऑप्शन रखा गया कि टॉम हॉलैंड का spiderman क्रॉस Cinematic Universe में दिख सकता है, जहां एक call and answer deal set की गई कि जो स्टूडियो टॉम हॉलैंड को बुलाएगा उसे वहां जाना होगा। अब मॉर्बियस में इस डील को एक्सरसाइज किया गया वल्चर को सोनी spiderman यूनिवर्स में दिखाकर। मैडम वेब के इवेंट सेट थे 2003 में, पर पूरी मूवी में कहीं भी इस बारे में बात हुई नहीं कि ऐसा क्यों हो रहा है। रिपोर्ट्स के मुताबिक ओरिजिनल स्टोरी जो लिखी गई थी उसमें एजिकल सिम्स बेबी पीटर पार्कर को मारने जा रहा था, जबकि मैडम वेब और उसकी टीम उसे रोकती है ऐसा करने से।
पर किसी कारण से बेबी पीटर पार्कर को मूवी में नहीं दिखाया गया। इतना ही नहीं, यहाँ तो पीटर पार्कर का नाम तक नहीं लिया गया। ऐसा कैसा स्टूडियो इंटरफेरेंस हुआ कि पूरी मूवी ही मीम बनकर रह गई। ऐसा लग रहा है कि spiderman का एमसीयू में दिखना सोनी की Movies को अफेक्ट कर रहा है। ना सोनी spiderman यूज कर पा रहा है, ना ही Marvel Cinematic Universe सोनी के अपने कैरेक्टर्स की स्टोरी बेटर होने दे रहा है। पर इन सब में सोनी Marvel का हाथ पुश कर रहा है क्रॉसओवर की तरफ। सोनी ने spiderman पोस्टर दिखाया मॉर्बियस मूवी में, सोनी ने Venom द लास्ट डांस के ट्रेलर में Cinematic Universe क्रॉस करवा दिया। और अभी सोनी का रूल कि जिन विलन्स को वो अपनी मूवी में दिखा देंगे उन्हें Marvel यूज नहीं कर सकता, जिसके बाद सोनी ने दिखा दिया KNULL को। यहाँ सोनी Marvel को पुश कर रहा है कि उनको क्रॉसओवर सामने लाना है, वो भी हर हाल में। अभी हाल फिलहाल टॉम हॉलैंड spiderman Movies की देखरेख करने वाले एमी पास्कल से मिलने गए, जिसके साथ साथ उन्होंने कुछ शूट भी किया। अभी कंफर्म नहीं है कि ये शूट किस बारे में है, पर कई फैंस गेस कर रहे हैं कि इसका लेना देना Venom द लास्ट डांस से है। अभी सोनी और Marvel के बीच स्टेटमेंट क्लैश हुए थे, जहां Marvel से केविन फाइगी पहले ही बोल चुके हैं कि अगली spiderman मूवी को Marvel ग्राउंडेड रखना चाहता है, पर सोनी ने अभी कहा कि वो लोग एक मल्टीवर्स मूवी की तरफ जाने का फैसला कर रहे हैं। अब कायदे से spiderman 4 अगर Avengers डूम्सडे और Avengers Secret Wars के बीच में रिलीज हो रही है तो उसके मल्टीवर्सल मूवी होने का सेंस बनता है। प्लस मैंने आपको बताया है कि Marvel के अपने प्लान्स है spiderman को लेकर Avengers डूम्सडे में, तो इस केस में spiderman और एडी या एडी के बेटे का सामना KNULL से करवाना एक बेटर मल्टीवर्स स्टोरी सामने रखता है, जिसमें लिटरली Marvel को भी फायदा होगा और सोनी को भी। मैं एक बात और पॉइंट आउट करना चाहूंगा, एंड्रयू गारफील्ड के spiderman ने नो वे होम में कंप्लेन भी किया कि उसने कभी किसी एलियन से लड़ाई नहीं की है। तो अगर एंड्रयू गारफील्ड कैमियो देते हैं KNULL से लड़ने के लिए या हिंट करते हैं कि सोनी spiderman यूनिवर्स के spiderman वो हैं, तो ये बहुत बड़ी बात होगी। और इससे बढ़िया क्रॉसओवर क्या होगा सोनी और Marvel के बीच। इससे Marvel भी KNULL को यूज कर सकता है अपने यूनिवर्स में सिम्बायोट की ओरिजिन को अच्छे तरीके से सामने रखते हुए कि KNULL के सामने आए सेलेस्टियल्स, उसने नोवेयर का सर काटा, उससे आई ऑल ब्लैक नेक्रोसोर्ड और उससे आया Marvel Cinematic Universe में सिम्बायोट, जो कि spiderman को देगा ब्लैक सूट और ईवल पर्सोना। इन सब के ऊपर KNULL के कैरेक्टर के साथ जस्टिस हो सकता है। वो जिस लेवल की स्टोरी, जिस लेवल के ओपोनेंट्स डिजर्व करता है, उसका उनसे सामना करवाया जा सकता है। इवन मल्टीपल आर्क निकाले जा सकते हैं यहाँ KNULL को लेकर, क्योंकि ये बोलना गलत नहीं होगा कि ये थैनोस लेवल विलन है जिसके सामने सोनी spiderman यूनिवर्स में फिलहाल तो कोई नहीं टिक सकता। Venom बेयरली रायट और कार्नेज से जीत पाया था, वो सिम्बायोट गॉड से कहां जीत सकता है। यहाँ उसे spiderman की जरूरत है। मैं अभी भी मानकर चल रहा हूं कि KNULL की बस हमें झलक दिखेगी Venom द लास्ट डांस में, और अभी झलक ही काफी है सोनी spiderman यूनिवर्स का माहौल बनाए रखने के लिए। अभी आगे एडी के बेटे डिलन ब्रॉक, जिसके बारे में मैंने आपको मेरी Venom the last dance final trailer breakdown video में भी बताया था कि ये अकेला कैरेक्टर है जो कि नल को टक्कर दे सकता है, प्लस फ्यूचर के लिए एक नया symbiote based super hero introduce कर सकता है। अब जब टॉम हार्डी इस रोल से छुट्टी लेने की बात कर रहे हैं, यहाँ अपॉर्चुनिटी का भंडार है, बस उसे यूज करने वाला होना चाहिए। और अब जब मैं इस वीडियो पर काम कर रहा हूँ तभी नल के क्रिएटर्स की ऐसी स्टेटमेंट सामने आई है जो कि इस पूरी वीडियो की क्रेडिबिलिटी को और बढ़ा रही है। बेसिकली फैंस को सोनी पर पूरा भरोसा नहीं है कि वो नल के साथ जस्टिस नहीं कर पाएंगे। इवन नल के क्रिएटर्स ने भी कहा कि उन्हें कोई आइडिया नहीं था कि सोनी नल को Venom द लास्ट डांस में दिखाने वाला है, जिसके बाद उन्होंने सोशल मीडिया पर आकर बहुत फनी तरीके से कंपनसेशन मांगा उनके बनाए हुए कैरेक्टर को यूज करने के लिए। उनके कंपनसेशन मांगने वाले पोस्ट के 24 घंटे बाद उन्होंने सोशल मीडिया पेजेस पर बताया कि उनकी सोनी से बात हुई है और उन्होंने Venom द लास्ट डांस की स्क्रिप्ट भी पढ़ी है, और वो इतना कह सकते हैं कि हम नल की कहानी के बारे में जितना सोच रहे हैं ये सब उससे बड़ा है और एम्बिशियस है। अब हम तो एक बड़े आर्क की ही उम्मीद लगाकर बैठे हैं और इस स्टेटमेंट ने कहीं ना कहीं उस उम्मीद को और जगा दिया है। पर मेरे हिसाब से ज्यादा जबरदस्त बात थी उनका स्टेटमेंट एंड करना ये कहते हुए कि this is how you treat a king. तो दोस्तों ये थी वीडियो नल की वजह से टीज हो रहे क्रॉसओवर के बारे में। सोनी को Movies की तरफ से असली फायदा spiderman Movies से ही होता है और इसी वजह से उनके लिए Marvel के साथ क्रॉसओवर करना प्रॉफिटेबल है। पर नल को क्रॉस Cinematic Universe में दिखाकर उनका ये प्रॉफिट डबल हो जाएगा। अभी नॉर्मन रीडस का नाम निकल कर आ रहा है कि वो Venom द लास्ट डांस में नल का रोल प्ले कर रहे हैं। कुछ फैन थ्योरीज ये भी सामने आई है कि रिस इफांस का कैरेक्टर नल का रोल प्ले करेगा शायद। अभी ये रिवील बहुत जबरदस्त साबित होगा। पर फिर भी अगर उससे कोई डिटेल मिस हो गई हो या आपके कोई नया फैक्ट इस वीडियो से रिलेटेड तो प्लीज हमें कमेंट पर जरूर बताएं। हमारे सोशल मीडिया हैंडल पर हमारे साथ शेयर करें। हम हर जगह हैं। तो दोस्तों अगर आप Marvel के सबसे पावरफुल आइटम्स के बारे में जानना चाहते हैं तो मैं आपको हमारी Marvel top 20 most powerful items वाली वीडियो रेकमेंड करूंगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और ऐसे कई सारे सुपर कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you guys, this is Aman Sinha and you are super super. Peace.